नया साल 2024 में राशि अनुसार करें ये उपाय, धन से भर जाएगी तिजोरी। नव वर्ष का आगमन कुछ ही दिनों में होने वाला है। नए साल के आने का लोगों को बेसब्री से इंतजार है। सभी की यही चाहत होती है कि नव वर्ष में खुशियों का आगमन और सुख सौभाग्य की प्राप्ति हो। ऐसा माना जाता है कि नए साल की शुरुआत भगवान की पूजा अर्चना के साथ कुछ खास उपाय करने से साधक को शुभ फल मिलता है और माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद बना रहता है। अगर आप भी चाहते हैं कि नव वर्ष खुशियों से भरा रहे तो इसके लिए राशि अनुसार उपाय करें। इन उपायों को करने से व्यक्ति की सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं, साथ ही माँ लक्ष्मी की कृपा बरसती है। आइए राशि अनुसार उपाय जानते हैं। मेष मेष राशि वाले नव वर्ष पर लाल रंग के कपड़े में नारियल लपेटकर तिजोरी में रख दें। इस उपाय को करने से धन की कमी नहीं होती है। वृषभ, अगर आप चाहते हैं कि नए साल में आपके घर में खुशियों का आगमन हो तो इसके लिए शुक्रवार को कपास मंदिर में रख दें। मिथुन, अगर आपकी तिजोरी में धन रुक नहीं रहा है तो नव वर्ष में कमल के फूल को लाल कपड़े में लपेटकर तिजोरी में रख दें। कर्क, तनाव की परेशानी को दूर करने के लिए नव वर्ष में देवों के देव महादेव की पूजा करना बेहद शुभ माना गया है। कर्क राशि के जातक नव वर्ष में रुद्राक्ष की माला पर ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें, इससे आर्थिक संकट दूर होते हैं। सिंह, आर्थिक लाभ पाने के लिए रात को मुख्य द्वार पर दीपक जलाएं। मान्यता है कि ऐसा करने से जातक को आर्थिक लाभ की प्राप्ति होती है। कन्या कन्या राशि के जातक नए साल में माँ दुर्गा की पूजा करें, ऐसा करने से सेहत बढ़िया रहेगी। तुला, इस राशि के जातक नव वर्ष में कामों में सफलता हासिल करने के लिए माँ दुर्गा की विधि पूर्वक पूजा अर्चना करें और शनि के दोषों से निजात पाने के लिए रुद्र चंडी का पाठ करें। वृश्चिक वृश्चिक राशि के जातक नया घर पाने के लिए मंगलवार को लाल कपड़े में सात बादाम बांधकर हनुमान जी को अर्पित करें। धनु, जीवन में आ रही परेशानियों को दूर करने के लिए नववर्ष में माँ बगलामुखी को हल्दी की गांठ अर्पित करें। मकर, अगर आप नया बिजनेस शुरू कर रहे हैं तो शनिवार को रोटी पर तेल लगाकर काले कुत्ते को खिला दें। मान्यता है कि ऐसा करने से बिजनेस में बढ़ोतरी होगी और रिश्तों में मिठास आएगी। कुंभ, कर्ज से छुटकारा पाने के लिए नववर्ष में भगवान गणेश जी की पूजा करें और हल्दी की गांठ वाली माला अर्पित करें। मीन, अगर आप सेहत संबंधित परेशानी का सामना कर रहे हैं तो गुरुवार या चतुर्थी को भगवान गणेश जी को लड्डू अर्पित करें।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।